Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं jaundice का Nursing Care Plan. और इसी तरह से आपके कोई भी दूसरा आपका टॉपिक दिया है टीचर ने, वो भी इसी तरह बनेंगे। तो आप लोगों को फॉर्मेट समझना है कि कैसे फॉर्मेट बनाया जाता है। और एक बात, आप लोग हमारे चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर देखा करो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कमेंट आ रहे हैं जो कि हमारे चैनल में वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हैं। तो आप प्लीज़ वो वीडियो देखने के लिए प्लेलिस्ट तो देख ही लो, ताकि आपको आपके हेल्थ टॉक और Nursing Care Plan या फिर case study presentation मिल जाए इजीली। और Nursing Care Plan समझने की कोशिश किया करो, ताकि आप अपने टॉपिक पे Nursing Care Plan आराम से बना सको, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक पे आप लोग मुझे कमेंट करते हो और कुछ टॉपिक मेरे पास अवेलेबल होते नहीं हैं। ठीक है, सारे टॉपिक मैं आपके लिए कहाँ से लेके आऊँगी, तो जो मुझे मिलते हैं वो मैं आपको दे देती हूँ, तो इसलिए आप समझने की कोशिश करो। तो किसी भी टॉपिक के लिए ऐसे ही बनेगा Nursing Care Plan. ये jaundice का केयर प्लान है और पेशेंट का आइडेंटिफिकेशन डाटा हमने सबसे पहले लिखा है, उसमें पेशेंट का कंप्लीट डाटा आएगा, यानी कि पेशेंट का कब एडमिशन हुआ, उनका डॉक्टर कौन देख रहा है, उनका कौन सा वार्ड है, उनका जेंडर, नेम, ये सब कुछ तो आएगा ही। साथ में डायग्नोस, डायग्नोस कोई और है वो आप लिखोगे अपना डायग्नोस, जैसे jaundice है, आपके पेशेंट को hepatitis है, कैंसर है, ठीक है, stomach cancer, lung cancer, glaucoma. उसके बाद जो पेशेंट की कंप्लेंट्स होंगी वो हम लिखेंगे, यानी कि चीफ कंप्लेंट्स, मेजर कंप्लेंट्स जो पेशेंट बताएगा और जिस वजह से वो एडमिट हुए हैं। तो हमारे पेशेंट jaundice के हैं जो हमें बता रहे हैं कि उन्हें वॉमिटिंग, डायरिया हो रहा है और बुखार आ रहा है चार दिन से। वैसे jaundice में और भी तकलीफ़ें होती हैं। jaundice में आप लोग जानते हो कि पेशेंट का जो स्किन का कलर है वो येलो हो जाता है और उनका यूरिन भी येलो आता है, नेल्स भी येलो हो जाते हैं। तो ये हमने बता दिया, लेकिन पेशेंट को जो कंप्लेंट है वो आप लोग लिखोगे। इसके अलावा आपका पेशेंट किसी और डिजीज़ है उनको, तो उनकी कंप्लेंट्स आपको लिखनी है इसमें। जैसे कि कुछ पेशेंट है फ्रैक्चर का है तो उनको पेन होगा उनके एक्सट्रीमिटी में जिसमें भी फ्रैक्चर हुआ है। उसके बाद पेशेंट की पर्सनल हिस्ट्री हम लोग ने लिखी है, जिसमें उनका हाइट और वेट आप लिखो और कुछ पर्सनल चीज़ों से पूछो कि भाई तुमको क्या पसंद है, तुम लोग अल्कोहल, स्मोकिंग, तम्बाकू कुछ खाते हो और कैसी भूख लगती है, सारा पर्सनल हिस्ट्री के अंडर ही आता है। तो पेशेंट का पर्सनल स्टेटस, पर्सनल हिस्ट्री आप लोग लिख लेना।
पेशेंट की जैसे अपेटाइट है वो डिक्रीज़ हो चुकी है jaundice होने की वजह से, उनका हाइजीन आप देखोगे, फिर उनका एलिमिनेशन आपको पूछना है कि आपका यूरिनरी और बाउल का फ्रिक्वेंसी कैसा है, यानी कि अच्छे से उनको यूरिन आ रहा है, कुछ मोशन करने में कोई तकलीफ तो नहीं, कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम तो नहीं है, या फिर बहुत ज़्यादा लूज स्टूल है, तो ये चीज़ें इसमें आ जाएंगी। तो जैसे बाउल फ्रिक्वेंसी जो है उनकी काफ़ी इंक्रीज़ हो गई, उनको डायरिया जैसी प्रॉब्लम हो गई, लूज मोशन लग रहे हैं। और हमने यहाँ पर, मैं बताती हूँ आपको, ये देखो चीफ कंप्लेंट्स में भी हमने लिखा है कि पेशेंट को वॉमिटिंग और डायरिया डायरिया है और उनमें फीवर भी है, ठीक है। उसके बाद पेशेंट का सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस, यानी कि उनकी एनुअल क्या इनकम है, बस ये आएगा इसमें। फिर उनका एनवायरमेंटल हिस्ट्री हमने लिखा, यानी कि उनका सराउंडिंग में कैसा एनवायरनमेंट है, क्लीनलीनेस है, हाइजीनिक है या फिर अनहाइजीनिक है, तो यही हमने इसमें ऐड किया हुआ है। आप पढ़ोगे तो आपको बिल्कुल क्लियरली समझ आएगा। और ये सारे ही एन सी पीज़ में सेम ही बनता है, कोई ऐसा नहीं कि jaundice का पेशेंट है तो उसमें आप कुछ अलग से लिखोगे। आपका पेशेंट जो भी आपको बताता है वही आपको लिखना चाहिए। और पेशेंट की पास्ट हिस्ट्री तो पेशेंट से पूछ कर ही पता चलेगी कि उनका कोई ऑपरेशन तो नहीं हुआ है या फिर उनको कुछ प्रीवियस प्रॉब्लम तो नहीं थी। जैसे कि कई बार पेशेंट कुछ प्रॉब्लम होती है तो वो आपको बताएंगे कि हाँ भाई हमें पहले खांसी जुकाम हुआ था या फिर मुझे लूज़ मोशन हुए थे तो मैं पहले एडमिट हुआ हूँ, या कोई और तकलीफ़ है, और नहीं कभी एडमिट हुए तो वो बताएंगे कि ऐसा कुछ नहीं था और ना ही कुछ सर्जरी हुई है। जैसे कि इसमें बताया है नॉट सिग्निफिकेंट। पेशेंट की फैमिली हिस्ट्री में आप पेशेंट की फैमिली मेम्बर्स के नाम लिखते हो और फैमिली ट्री बनाते हो, जैसे कि हमने बनाया है। ये बहुत आसान होता है, मुश्किल काम नहीं है। फिजिकल एग्जामिनेशन यहाँ से हम बनाएंगे जिसमें कि पेशेंट का पूरा हेड टू टो एग्जामिनेशन आएगा। तो उसमें पेशेंट का बॉडी बिल्ड के बारे में आप बताओगे, उनका एक्टिविटी, हेल्थ स्टेटस, लुक कैसा है और उनका हाइजीन कैसा है, देन उनका कैसे स्पीच मतलब बातचीत वो कैसे कर रहे हैं। एंड उसके बाद पेशेंट का आप जनरल एग्जामिनेशन करते हो, उसका आपको मेंटल स्टेटस उनका देखना है, ठीक है। तो यानी कि आपके पेशेंट कैसे अनकॉन्शियस है या फिर वो कॉन्शियस है, होशो हवास में है, ऐसी बातचीत कर रहे हैं, ओरिएंटेशन है टाइम एंड प्लेस के लिए, तो ये बातें आपको लिखनी होती है इसमें। और उनका कंसंट्रेशन कैसा होता है, लेकिन कुछ लोग होते हैं ना बिल्कुल ध्यान ही नहीं देते बात पे, तो वो कंसंट्रेशन उनका सही है या फिर कम है, मेमोरी कैसी है उनकी। तो कई बार जैसे कुछ लोगों को बिल्कुल भी याद नहीं रहता, कुछ बात करी थोड़ी देर में बोलते हैं हम तो आपको जानते ही नहीं, तो इस तरह से मेमोरी उनका स्टेटस देखना है कैसा है। तो ये सारी चीज़ें मेंटल स्टेटस के अंदर इंक्लूड होती हैं। उसके बाद उनका हेड हम चेक करेंगे जिसमें उनका हेयर, डैंड्रफ और क्लीनलीनेस आ जाएगा। कई बार लोगों के सर में क्या होता है, पेडिकुलोसिस जो होते हैं, लाइसिस भी होती हैं, जुएँ। फिर हम उनका आइज़ चेक करेंगे जिसमें कि उनका आई आई ब्रोज चेक करोगे कैसा है, उनका आई बॉल जो प्यूपिल होता है और उनका विज़न कैसा है। तो विज़न में आप नॉर्मल लिख लेना या फिर उनको कुछ प्रॉब्लम है तो वो आप हम लिखें। तो मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर ये मत लिखना आप, तो येलोइश विज़न तो कुछ नहीं होता ना, है ना, ऐसा तो कुछ नहीं होता है।
तो आप या तो लिखोगे नॉर्मल, या फिर उनको दिखने में कोई प्रॉब्लम है, उनको मायोपिया है, हाइपरमेट्रोपिया है, प्रेसबायोपिया है, ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग उसको लिखेंगे। तो ये आप मिस्टेक मत करना, इसमें मिस्टेक है पर आपने नहीं करनी, इसलिए मैं आपको वर्बली बता रही हूँ, लिख के बता रही हूँ। कोई डिस्चार्ज प्रेजेंट है तो हम लिखेंगे। जैसे कई बार किसी किसी आँख से ना पानी आता रहता है तो उनका आँख से यस प्रेजेंट है, आपके पेशेंट में प्रेजेंट नहीं है तो आप लोग लिखोगे अब्सेंट। ये आपको चेक करना है पेशेंट में, पेशेंट जो मिलेगा आपको चेक करोगे तभी आपको समझ में आएगा, लिखोगे ना कुछ भी क्लियर नहीं होगा। जब आप पेशेंट को अपने सामने देखोगे और उसे हेड टू टो एग्जामिन करोगे, सारे इंस्ट्रूमेंट अपने पास रखोगे, टॉर्च रखोगे, स्टेथोस्कोप रखोगे, मेजरिंग टेप रखोगे, तो आपको सब समझ आएगा कि कैसे हम फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं। उसके बाद हमने नोज़ उनका देखना है, यानी कि उनका एक्सटर्नल नेयर्स कैसे हैं, सेप्टम कैसा है, और कोई डिस्चार्ज तो नहीं, यानी कि कुछ एपिस्टेक्सिस जैसी प्रॉब्लम या अपनी ब्लीडिंग कोई अबनॉर्मल, या फिर जिसको एपिस्टेक्सिस होता है जब नाक से खून आता है ना, नकसीर हो जाती है वो, और कोई अबनॉर्मल डिस्चार्ज तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे तो नॉट प्रेजेंट है। उसका उसी तरह से माउथ है, जैसे टीथ है, तो पेशेंट की अगर टीथ साफ हैं, कुछ येलोइश है तो वैसे ही लिखना है आपको, येलो है तो येलो, कैविटी प्रेजेंट है तो आप लिखोगे कि कैविटी प्रेजेंट। और टंग कैसा है तो उनका टंग जो है पीला है, कोटेड है, ये कोटेड है ना, ठीक है, कोल्ड कोल्ड मत लिखना, ये कोटेड है, ये टी है, ओके, टी है ये जो बीच में लिखा हुआ है। और उसके बाद सॉरी, तो ये जो पेंसिल है ये मुझे ढंग से चलानी अभी आ नहीं रही ना, तो मुझसे इसलिए गड़बड़ हो जाती है। उसके बाद हम नेक को चेक करेंगे, तो उनका जैसे कई बार नेक कई बार घूमती नहीं किसी किसी की ना, पूरी तो किसी की भी नहीं घूमेगी, लेकिन फ्लेक्शन किसी होती नहीं, फ्लेक्शन नहीं हो पाता, रोटेशन सॉरी रोटेशन नहीं हो पाता। तो नेक उनका सही है। उनका चेस्ट देखोगे तो चेस्ट का शेप और साइज़ सही है। चेस्ट की प्रॉब्लम्स जो होते हैं वो मेनली रेस्पिरेटरी पेशेंट्स में होती है, जिनको रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स होते हैं, तो उनकी चेस्ट की जो साउंड होगी वो भी कुछ आपको वियर्ड मिलेगी, कुछ उसमें या तो होगा वीजिंग साउंड, सिट्टी सी होगी साउंड में, या फिर और भी बहुत सारी अबनॉर्मलिटीज़ होती हैं। तो हमारे पेशेंट में से कुछ नहीं है, वो नॉर्मल है। अभी अबडोमेन में क्या हुआ, उनको हमने करा इंस्पेक्शन, पैल्पेशन, ऑस्कल्टेशन और ऑल्फैक्शन मत लिखना, ये गलत है। अबडोमेन में हम लोग एक चीज़ और करते हैं जिसका नाम होता है परकशन। तो उनका परकशन जब किया तो वो नॉर्मल था। परकशन स्पेलिंग आप देख लेना इसकी क्या है, मैं तो लिख दी, ठीक है। तो कुछ कुछ मिस्टेक्स है मैं आपसे ठीक करवा रही हूँ, बार बार बता रही हूँ आपको। मुझे रिक्वेस्ट आती है तो मैं वीडियो बना लेती हूँ, पर आप गलत मत करना।
तो इंस्पेक्शन यानी कि देखा आपने, पैल्पेशन यानी हाथ से टच किया, कुछ दिक्कत है तो लिखो, नहीं तो नॉर्मल है, है ना, कोई मास हार्ड नहीं है। पेशेंट को हमने टच किया तो पेशेंट का हार्ड मास फाउंड हुआ और बाउल साउंड प्रेजेंट था, एपेटाइट उनकी कम थी, ये सब ऐसा लिख दिया। ऑस्कल्टेशन हम लोग करते हैं स्टेथोस्कोप की मदद से, और बॉडी के जो साउंड्स होती हैं वो हम इससे सुन सकते हैं, चेस्ट में भी करते हैं और हम ये एब्डोमेन में करते हैं, ठीक है। स्टमक साउंड सुनते हैं, बाउल साउंड कई बार किसी किसी में होती नहीं है, जैसे कि इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन किसी को होगी ना तो उसमें नहीं मिलेगी आपको, ये सुनेगा ही नहीं। और हमने लिखा था परकशन में, परकशन नॉर्मल, ऑस्कल्टेशन मत लिखना। उसके बाद है पेशेंट का you urinary tract लिखो या फिर आप लिखो यूरिनरी सिस्टम, ये कट करेंगे, ठीक है, ये मत लिखना, आप लिखोगे इसको, आप क्या लिखोगे यूरिनरी सिस्टम, यूएस में शॉर्ट में लिख रही हूँ, समझ लीजिए। तो उनका जो यूरिनरी सिस्टम में क्या है कि उनका यूरिन है वो येलो है, डार्क, बस इतना आप लिखो। एंड फिर पेशेंट का हम एक्सट्रीमिटीज़ चेक करेंगे, ठीक है। उसके बाद सिस्टेमिक एग्जामिनेशन पे हम आ गए हैं और जीआई सिस्टम, फिर nervous system, sensory organs. Next है सिम्टम ऑफ डिजीज़। तो जो jaundice की प्रॉब्लम होती है उसमें पेशेंट को होता है nausea, vomiting, fever, weakness, yellow colour की उनकी स्किन हो जाती है और पेट में दर्द होता है, भूख उसमें लगती नहीं बिल्कुल भी, आपको पता ही है। और ये सारी प्रॉब्लम जो होती हैं jaundice में हो जाती हैं पेशेंट में। यूरिन भी डार्क कलर का होता है, हेडेक होगा, क्ले कलर स्टूल, जी हाँ ये भी एक प्रॉब्लम रहती है पेशेंट में। उनका जो स्टूल होता है वो क्ले कलर जैसा होता है, जैसे कि क्ले होता है, जैसे कि आप जानते हो एक पहले बच्चे जो मिट्टी का खिलौने वगैरह बना लेते थे क्ले से, और <clears throat> वो क्ले आता था उससे कुछ भी बनाया जा सकता था, उस तरह का स्टूल आता है। बाकी उनकी स्किन में कई बार इचिंग भी हो सकती है, वीकनेस, तो ये जो है उसके सिम्टम्स हैं। पेशेंट की जो भी इन्वेस्टिगेशन हुई होगी वो आप लोग को लिखना होगा, तो उनकी फाइल से आप लिख सकते हो। जो भी डायग्नोस पेशेंट का आपका हुआ है ना वो आप पेशेंट का इन्वेस्टिगेशन लिखोगे। तो jaundice कंडीशन में क्या होता है कि बिलिरुबिन जो होता है वो मेन रहता है इसमें, बाकी हीमोग्लोबिन होता है और S G O T, S G P T ये भी करवाते हैं, यानी कि लीवर फंक्शन टेस्ट इसमें मेन रहता है। jaundice की कंडीशन में कौन सा टेस्ट मेन होगा, एल एफ टी का, लीवर फंक्शन टेस्ट बोलते हैं इसको। तो ये है। उसके बाद देखिए फिर ट्रीटमेंट में आप लोग ये दवाइयाँ पेशेंट को चली हुई हैं जो कि दर्द के लिए उनको दी गई है, बुखार के लिए दी गई है। ये देखिए ये है उनकी बुखार की मेडिकेशन एंटीपायरेटिक, और ये है डिक्लोफेनिक सोडियम जो कि एनाल्जेसिक होती है, ये भी पेन के लिए है उनकी। इसके अलावा आप इसमें जो मेडिकेशन ऐड करोगे वो मैं आपको बताती हूँ। एक आप एमसेट लिख सकते हो क्योंकि उन्हें वॉमिटिंग हो रही है, एम सेट है, एम सेट की स्पेलिंग ठीक कर लेना, फोर एम जी लिख लेना उसको, ठीक है, फोर एम जी एम सेट। और ये आप बी डी लिख सकते हो, ठीक है, बी डी। और ये इसका जो एक्शन होता है वो होता है, ये वॉमिटिंग को रिड्यूस करने के लिए दी जाती है, तो एंटी इमेटिक इसका एक्शन रहता है। क्या होता है, एंटी इमेटिक, ये इसका एक्शन होगा। उसके अलावा आप पेंटॉप भी लिख सकते हो, पेंटॉप एंटासिड होती है, ये फोर्टी एम जी की आती है, टैबलेट भी होती है, इंजेक्शन भी इसका आता है, और ये एंटासिड होता है। ये आप ओडी लिख सकते हो, इसको खाली पेट दिया जाता है, तो ये भी आप लिख सकते हो। एंटासिड इसका एक्शन होता है, ये देखिए, ठीक है, एंटासिड। तो ये दवाइयाँ आप इसमें ऐड करोगे, साथ में आप एक मल्टीविटामिन लिखोगे, बी कॉम्प्लेक्स या फिर बीकासूल, ठीक है। जैसे कि उन्हें भूख नहीं लग रही है ना, तो इससे उनके थोड़ा सा भूख उनको लगेगी, या फिर आप कोई सिरप भी लिख सकते हो, जैसे कोई पेशेंट को प्रिस्क्राइब की है डॉक्टर ने, तो ये मल्टीविटामिन होती है, एक कैप्सूल उनको दिन में एक बार देना है, ओडी आप लिख लेना इसका फ्रिक्वेंसी। ओके, तो इनका जो नेक्स्ट है वो आ जाता है कि short term and long term goal, तो वो हमने यहाँ पे नोट कर लिए। ये चीज़ आप चाहे रहने दो, इसका इतना नीड नहीं है। असेसमेंट कर सकते हो। सबसे ज़्यादा जो चीज़ मेन होती है वो असेसमेंट होती है। तो पेशेंट की जनरल कंडीशन असेस करनी है, फिजिकल एग्जामिनेशन भी असेसमेंट के अंदर ही आएगा, उसमें हिस्ट्री कलेक्शन आ जाती है, फिजिकल एग्जामिनेशन आ जाता है असेसमेंट में, उनका न्यूट्रिशन कैसा है, उनका हाइट वेट कैसा हो रहा है, वाइटल्स इसके अंदर कवर हो जाते हैं ना। फिर पेशेंट की नर्सिंग डायग्नोसिस हम लोग बनाते हैं, तो जो उसमें मेन डायग्नोसिस रहेगा मैं आपको बताती हूँ क्या क्या इसमें थोड़े से मिस्टेक्स है, ध्यान में रखना। <clears throat> एक तो ये रहेगा, ठीक है, कि उनकी जो स्किन कलर है वो अल्टर्ड हो गया है, चेंजेस हो रहे हैं उसके अंदर, inability to, inability of the body excretion, excrete bilirubin, bilirubin ज़्यादा हो गया है, इस वजह से उनका कलर जो स्किन का है वो येलोइश हो गया है। एक आप ये बना लोगे, ठीक है, ये भी ठीक है इन्फेक्शन का। <clears throat> ये वाला आप नहीं बनाओगे, ये बिल्कुल मत बनाना, कोई सर्जरी नहीं हो रही हमारे पेशेंट की, तो ये मिस्टेक है, इसमें थोड़ा सा ध्यान में आपको रखना है ये चीज़ है, तो ये आप बिल्कुल मत लिखना, मेरी बात ध्यान से अगर आप सुनोगे तो समझ में आएगा। <clears throat> एक आप ये बना लो, ये वाला, ये भी ठीक है। Deficit fluid volume related to vomiting diarrhoea, क्योंकि उनको ये कंप्लेंट उन्होंने करी है, चीफ कंप्लेंट्स है उनकी।
हम्म, ये मुझे पेंसिल चलाने का भी द आइडिया नहीं लग रहा है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। एक ये मेन डायग्नोस का ये बनेगा, देखो ये बिल्कुल बिल्कुल सही डायग्नोस है ये, क्योंकि उन्हें भूख नहीं लग रही, उनका लॉस ऑफ एपेटाइट है, एनोरेक्सिया है, तो imbalance nutritional status less in body requirement related to anorexia, ये भी बिल्कुल सही डायग्नोस है। उसके बाद हमने वन बाय वन करके अपनी डायग्नोसिस को एक्सप्लेन किया। तो मुझे कोई पूछ रहा था कि सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव डाटा में बच्चे बड़े कंफ्यूज हो रहे थे, तो मैं हर वीडियो में मैक्सिमम अपनी सभी वीडियो में बताती हूँ कि सब्जेक्टिव डाटा वो होता है यार जो पेशेंट बताता है, और जो ऑब्जेक्टिव डाटा क्या होता है जो हम लोग ऑब्जर्व करते हैं, जैसे वाइटल्स चेक करने के बाद और फिजिकल एग्जामिनेशन करने के बाद हमें फाइंडिंग्स मिलती है, या फिर लेबोरेटरी टेस्ट के बाद हमें कुछ फाइंडिंग्स मिलती हैं। जैसे कि हमने किसी का बुखार देखा पेशेंट का, तो हमने क्या देखा कि भाई उससे फीवर है, तो ये ऑब्जेक्टिव डाटा था, ठीक है। टेम्परेचर हमने मेज़र किया और वो रिकॉर्ड हमारे पास आया किसमें, थर्मामीटर में। तो अभी देखो ये वाला जो डायग्नोस है ये बिल्कुल आप नहीं लिखोगे, ठीक है, जो मैं बता रही हूँ मत लिखना, क्योंकि इसमें सर्जिकल इंसीजन का कुछ बताया है, तो ये नहीं लिखेंगे हम। मैं बताती हूँ कौन सा करना है आपको। <clears throat> ये वाला बना सकते हो, देखो ऊपर तो मैंने आपको बता ही दिया, वही आपको वन बाय वन करके एक्सप्लेन कर लेनी है, नहीं तो इसमें कुछ क्लियरली दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन ये जो डायग्नोस है ये है jaundice related to disease process as evidence by yellowish, yellowish discolouration of eyes and skin, ये आप बना लेना। इसमें पेशेंट का सब्जेक्टिव डाटा, पेशेंट आपसे कुछ कंप्लेंट करेगा कि मेरी स्किन जो है वो येलो हो रही है और मुझे ऐसे प्रॉब्लम है, आइज़ भी येलो है, और ऑब्जेक्टिव डाटा जो आप उनको ऑब्जर्व करोगे, उनको देखोगे, थोड़ा ये साफ नहीं दिख रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि आप अगर मेरी बातें सुन रहे हो तो आपको सब समझ आ जाएगा आराम से। फिर नेक्स्ट आपको अपना गोल बनाना है कि हमें जो पेशेंट का येलो स्किन है उसे नॉर्मल लेकर आना है, to reduce the yellowish, yellowish, एक मिनट क्या लिखा है इसमें ना क्लियरली दिखाई नहीं दे रहा है। तो जो डायग्नोस मैंने पहले आपको बताए हैं वो आपको <clears throat> एक्सप्लेन करने हैं, जैसे कि लॉस ऑफ एपेटाइट का है एक डायग्नोस, वैसे ही हैं सारे। बाकी जो उनका स्किन के प्रॉब्लम है, स्किन इंटीग्रिटी है, उसको नॉर्मल हमें लाना है, ये हमारा गोल रहेगा इसमें। आप इसमें इम्पेयर्ड स्किन इंटीग्रिटी का डायग्नोस भी डाल सकते हो। फिर हम लोग प्लान करेंगे कि कैसे कैसे ये चीज़ होगी, उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट एंड लास्ट में इवेल्युएशन करते हैं। सबसे पहले हम स्किन की कंडीशन को असेस करते हैं प्लानिंग कर, प्लानिंग जब करेंगे, ठीक है। और उसके बाद जो फिज़िकल एग्जामिनेशन होगा पेशेंट का <clears throat> वो भी हम चेक करेंगे और पेशेंट को टीच करेंगे कि कैसे उन्हें हेल्दी डाइट लेनी है और जो मेडिकेशन है वो प्रॉपरली लेनी है, जैसे कि उनका जो जब प्रॉब्लम रिड्यूस होगी, बीमारी ठीक होगी तो स्किन का कलर भी ऑटोमेटिक उनका ठीक हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट डायग्नोसिस है वो इम्बैलेंस न्यूट्रिशन का है, बिकॉज पेशेंट को एनोरेक्सिया की प्रॉब्लम है। इस डायग्नोस में भी हम वैसे ही असेसमेंट करेंगे, subjective objective data, then planning, intervention और इवैल्यूएशन। सुनो, अब इसके अलावा आप लोग रिस्क फॉर इन्फेक्शन का जो मैंने बताया था, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट का भी बना सकते हो डायग्नोस। एक्सप्लेन करना है आपको उसको कि किस तरह से हम लोग उनकी जो प्रॉब्लम है, उनका जो डायग्नोसिस हमने बनाया है उसे कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं और क्या क्या इसमें इंटरवेंशन रहनी चाहिए। जैसे कि फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट का अगर हम बना रहे हैं ना, तो उसमें हम पेशेंट को आईवी फ्लूइड्स देंगे, ठीक है, और उन्हें लिक्विड डाइट देंगे, जैसे कि उनका फ्लूइड का डिहाइड्रेशन की जो प्रॉब्लम है हो गई है जो डायरिया वॉमिटिंग की वजह से, वो ठीक हो जाए। लास्ट में हेल्थ एजुकेशन आपको बतानी है। तो कोई भी आपकी कंडीशन हो, कोई भी डायग्नोस आप बना रहे हो इसी तरह बनेगा, बस आपको नर्सिंग डायग्नोस बनाने आने चाहिए, वो ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। और वो मैंने अपनी एक सेपरेट वीडियो भी बनाई है उसके बारे में, तो अगर वो आप देख लेते तो बहुत ही अच्छी बात है। हेल्थ एजुकेशन पेशेंट को गाइड करना है, हेल्थ एजुकेशन देनी है, ठीक है। ये ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है और समझाने वाली चीज़ भी नहीं है ये। डायग्नोस आप एंग्जाइटी का बना सकते हो और आप बना सकते हो नॉलेज डेफिसिट का, ठीक है। वो सारे डायग्नोस काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हैं और अच्छे डायग्नोसिस हैं, ये सभी NCPs में चल जाते हैं, जैसे कि fear and anxiety disease condition, knowledge deficit related to disease condition and disease process, treatment plan, ये वाला डायग्नोस आप हर एक NCP में बना सकते हो। तीन एक्सप्लेन करने हैं आपको, पांच आप एनलिस्ट करो, एक्सप्लेन सिर्फ तीन करो तो काफ़ी है। और एक और दो डायग्नोस जो होते हैं वो आपकी बीमारी से मैचिंग होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि पेशेंट को मान लो, अ, डायरिया की प्रॉब्लम है फॉर एग्जांपल, और आपने बनाया फियर एंड एंग्जाइटी का और नॉलेज डेफिसिट का, ऐसे नहीं बनेगा। डायरिया की प्रॉब्लम है तो उससे रिलेटेड क्या बनेगा, डेफिसिट फ्लूइड, फ्लूइड वॉल्यूम, ठीक है, ये वाला बनेगा, fluid volume deficit related to diarrhoea and vomiting, ये बनेगा उसका। या फिर आपके पेशेंट को कोई इंजरी हो गई है, मान लो फ्रैक्चर की प्रॉब्लम है, इंजरी हो गई है, तो भी आप ऐसा नहीं करोगे कि आप फियर एंग्जाइटी का बना लो या फिर आप, अ, नॉलेज डेफिसिट का बना लो, ये तो बनेंगे ही, लेकिन जो फर्स्ट प्रायोरिटी डायग्नोसिस है जो आप पहला डायग्नोस बनाओगे वो फ्रैक्चर वाले प्रॉब्लम में, इंजरी वाले प्रॉब्लम में क्या बनेगा, पेन का बनेगा वो, ठीक है। एक्यूट पेन या फिर pain related to fracture, related to injury, ये बनेगा। इस तरह से जो पहला डायग्नोस है ना, जो फर्स्ट डायग्नोस आप बनाओगे वो बीमारी से संबंधित ही होना चाहिए। तो कोई भी हो, ये तो jaundice है लेकिन आपका कोई और प्रॉब्लम है, कोई और टीचर ने टॉपिक दे दिया है, तो उससे रिलेटेड ही बनाने की कोशिश करो। और आपको कोई भी NCP जल्दी चाहिए ना तो आप लोग खुद से बनाने की ट्राई करो। NCP के फॉर्मेट हमारे चैनल में हैं, आप खुद बनाने की कोशिश करोगे तो आप बना पाओगे, ठीक है। सीधे ही आप टॉपिक मांगोगे तो आपको फिर बनाना भी नहीं आएगा। गूगल पे सर्च करोगे आपको बिल्कुल मिल जाएगा, डायग्नोसिस तो मिल ही जाते हैं। जो मैं आपको दिखाती हूँ ये बना बनाया फॉर्मेट होता है, तो ये मिलना मुश्किल होता है गूगल पे। ये हम लोग बनाते हैं, खुद लिखते हैं, या फिर <clears throat> हम लोग जैसे लैपटॉप पे लिखा जाता है तो उससे टाइप करके करना पड़ता है। तो इसलिए बोल रही हूँ मैं आपको, गूगल पे डायग्नोस सर्च करो वो आपको मिल जाते हैं, पर जो पूरा फॉर्मेट है वो आपको शायद ना मिले। तो ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।